दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं 75 कांस फिल्म फेस्टिवल 17 मई से शुरू हो गया है जिसमें बॉलिवूर इंडरस्टी की एक से बढ़कर एक अभिनेतरी हिस्सा ले रही है और रैट कार्पिट पर अपना शांदार लुक से जल्वा बिखेर रही है जिसे देखकर दर्शक के दिलों में इन्होंने और भी जादा जगा बना लिया और दर्शक इनकी एक्टिंग के दिवाने तो थे ही लेकिन अब इनके इस स्टनिंग लुक के भी दिवाने हो चुके हैं जहां एश्वरे राए बच्चन और तमन्ना भाटिया जैसी बड़ी सेलिब्रिटी भी कर रहे हैं जी हां तो आखिरकार कौन सी है वो अभी नेत्रियां जिन पर भारी पड़ा चुका है हेली का फर्स्ट लोग चलिए जानते हैं हमारी आज की इस वीडियो के जरिए नंबर एक एश्वरे राए इस लिस्ट में सबसे पहला नाम शामिल है नीली आंखो वाली पहरान कर दिया रैट कार्पेट पर एक अलग लुक दिखा कर एश्वरे राय ने ब्लैक कलर का खुबसूरत गाउन पहना हुआ था जिसके साथ इन्होंने हैविली फ्लावर्स लगाए हुए थे मगर इस बार इन पर अभिनेत्री हेली शाह के खुबसूरती और लुक्स भ आई थी जिसमें एक वेल भी देखा जा सकता है जो काफी ज्यादा अच्छी लगी इस लुक में और अपनी स्माइल के साथ भी इन्होंने दर्शकों को खूब दिवाना बनाया मगर जिस तरह से हेली शाह 26 साल की उम्र में इतनी स्टनिंग और गॉजिस नजर आ रही है और इस लिस्ट के आखरी कड़ी में बात करते हैं तमन्ना भाटिया की जो रेट कार्पेट पर पहली बार ब्लैक कलर की खुबसूरती ब्लैक ड्रेस में डीपनेक वाली ब्लैक बॉडिकॉन थाई हाई ड्रेस पहनी हुई थी जिसमें ये नैट की स्लेप्स काफी शानदार जीत लिया और इसलिए हम क्या सकते हैं कि हेली शाहा तमन्ना भाटिया पर भी भारी पड़ गई तेल दोस्तों क्या आपको भी यही लगता है कि अभिनेत्री हेली शाहा इन तीन अभिनेत्रियों पर भारी पड़ चुकी हैं आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में साथ ही एंटेटेन्मेंट इंडरस्टी से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले